एक बार फिर से आपका स्वागत है Fantasy Counsel में, जिन्होंने अभी तक पूरे आईपीएल में धूम मचा रखी है। अगर सबसे ज्यादा कोई जीत रहा है, एफसी फैमिली जीत रही है। और संडे के डबल हेडर की एक मस्त कहानी बताता हूं मैं। संडे नहीं, सैटरडे, सैटरडे के डबल हेडर मतलब जो अभी रिसेंटली गया है, जिसमें दिल्ली का भी मैच था और दिन में केकेआर वाला मैच था, केकेआर वर्सेस गुजरात, और शाम को था दिल्ली वर्सेस हैदराबाद। उसमें अपनी एफसी फैमिली ने पता है कितना इन्वेस्ट किया है? तकरीबन पौने दो करोड़ के करीब। और टोटल जो ओवरऑल विनिंग्स आई है वो आई है साढ़े चार और पांच करोड़ के बीच में। तीन करोड़ का फायदा सीधे सीधे हुआ है, तीन करोड़ का, इतना ज्यादा कमाया अपनी एफसी फैमिली ने। अब आज सिर्फ एक मैच होने वाला है जो खेला जाएगा बेंगलोर और लखनऊ के बीच में। बेंगलोर अपना बदला लेने जा रही है लखनऊ के ग्राउंड पे। लास्ट बॉल तक वो मैच गया था, अगर आपको याद हो, जो रिसेंटली इनके बीच में हाल फिलहाल में ही हुआ था। और आज का मैच खेला जाना है एकाना स्टेडियम में। और आपको पता है जब विराट कोहली सामने आते हैं तो पुराने बदले लेने के लिए आते हैं, तो वो बदला आज के मैच में लिया जाएगा या नहीं, कौन से प्लेयर आज के मैच में सबसे ज्यादा स्कोर करने वाले हैं, कौन से प्लेयर यहां पे विकेट लेने वाले हैं, क्योंकि इस पिच का बिहेवियर चिन्नास्वामी स्टेडियम से बहुत ज्यादा अलग है। ये वीडियो अब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बनती जा रही है भाई, बिना स्किप करे पूरी देखना। और जो लोग नए आए हैं चैनल पे उन्हें सबसे पहले बता दूं आपको क्या-क्या मिलेगा इस वीडियो में। इस वीडियो में आपको पता है क्या मिलेगा? Grand league predictions, grand league के captain vice captain, player matchups जो आपको कोई प्रोवाइड नहीं कर रहा, सिंगल वीडियो में इतना सब कुछ। और साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनके stats, venue stats, small league की टीम और Exchange22 के मेरे बाय सेल क्या रहने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं। <clears throat> जितने भी भाई लोग नए आए हैं वो सबसे पहले करें सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने के साथ साथ दबाए बेल आइकन को। बेल आइकन प्रेस करके आपका सबसे ज्यादा फायदा यहाँ होगा कि यहाँ पे जो भी वीडियोस आएंगी उसकी अपडेट आपको हाथों हाथ आपके फोन में आ जाएंगी। तो इस चीज का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाएं आप लोग और कर देना यार सब्सक्राइब, ये प्यार से बोल रहा हूं मैं। और हाँ, लाइक जरूर कर देना। देखो वीडियो देख रहे हो, जो जो बंदा लाइक करता है वो हमेशा जीतता है, ये रिकॉर्ड रहा है अपना। तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, टोटका ही है मेरा। और हाँ, अगर आपको चाहिए Thar, Tiago, gadgets, AC, fridge, TV, iPhone, Android phone, फलाना लैपटॉप वगैरह कुछ भी चाहिए तो खेलना शुरू कर दो MyMaster11 पे, जहां पे अभी सबसे ज्यादा Fantasy Counsel की फैमिली जीत रही है, मतलब अपने यूजर से ज्यादा यहाँ कोई नहीं कमा रहा है। तो डाउनलोड कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। MyMaster11 refer code use करें F counsel, C O U N S E L, F counsel, बिना स्पेस दिए, और जुड़ जाएं एफसी फैमिली में। यहाँ पे भी खेलना शुरू करो। इंडिया का लोएस्ट कमीशन वाला ऐप है, बहुत फायदे हैं और इससे ज्यादा फायदे कोई ऐप आपको नहीं दे रहा है, इस बात की मेरी गारंटी है। रिकॉर्ड कर लो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग। और अगर कोई इससे ज्यादा फायदा आपको दे रहा है तो मुझे भेज देना, आपको खेलने के पैसे मैं दूंगा, इससे ज्यादा क्या बोलूं। चलो अब करते हैं प्लेइंग इलेवन की बात। एलएसजी की प्लेइंग इलेवन काफी सॉर्टेड है, इनके ओपनर रहने वाले केएल राहुल, काइल मेयर्स। फिर लास्ट टाइम आयुष बदोनी को वन डाउन भेजा गया है, तो हो सकता है सेम स्ट्रेटजी से स्टिक करें। Marcus Stoinis, Deepak Hooda, Nicholas Pooran, Krunal Pandya, Naveen ul Haq, Amit Mishra, Ravi Bishnoi, Avesh Khan, ये रहने वाली है एलएसजी की प्लेइंग इलेवन। आज आपको दिख सकते हैं पावर प्ले में क्रुनल पांड्या बॉलिंग कराते हुए, क्योंकि इनका जो है ना रिकॉर्ड मैक्सवेल, विराट कोहली, डुप्लेसिस, इन सब के आगे ठीक ठाक नहीं, अच्छा रिकॉर्ड है। और अगर मैं बात करूं बाकी बॉलर्स तो नवीन उल हक, आवेश खान ये पावर प्ले और डेथ में नजर आएंगे। मिडल ओवर्स में नजर आएंगे रवि बिश्नोई, अमित मिश्रा, क्रुनल पांड्या और मार्कस स्टोइनिस, ये सारे बॉलर आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। अगर इस लाइनअप में कोई चेंज होता है तो ये मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना, सारे के सारे अब भी के अब भी ज्वाइन कर लेना और ज्वाइन करो, यहाँ खेलना चालू करो हमारे साथ, हमारी गाइडेंस में फ्री में फायदा उठाओ। फ्री टीम्स यहाँ पे आपको मिल रही हैं और साथ ही साथ कुछ सीरियस लोग जिन्हें नहीं समझ आता कि भाई कैसे खेलना है, उनके लिए भी एक आईपीएल का फ्री पैकेज है, वो आपको टेलीग्राम चैनल पे पता चल जाएगा कि कैसे आप उसे क्लेम कर सकते हैं और फ्री में अपने हमारे इन्वेस्टमेंट प्लान के अकॉर्डिंग आप खेल के अपना प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है यार, कमेंट भी पिन किया हुआ है, सोचो कमेंट भी मैंने यहाँ पे पिन किया हुआ है, ज्वाइन कर लेना बस, और क्या बोलूं। फाइनल टीम यही आती है। वैसे स्टैट्स की बात करते हैं, एलएसजी की तरफ से हेड टू हेड रिकॉर्ड में केएल राहुल के तीन मैच में 127 रन है, जिसमें एक बड़ी पारी 79 की है, बाकी कोई बड़ी पारी है नहीं। वेन्यू पे पांच मैच में 211 रन, वेन्यू पे चलते हैं लेकिन भैया मन मौजी हम मौज करते हैं, रन मारने के बाद रोज करते हैं, ये है केएल राहुल की कहानी। फिर आते हैं काइल मेयर्स, जिन्होंने पता नहीं कौन सी रोटी खा ली है और जब से रन करे ही जा रहे हैं जब से आए हैं। लास्ट टाइम जब आमने सामने हुए थे तो जीरो रन मारते, वेन्यू पे इनके चार मैच में एक सौ उनतालीस रन है, जो कि अच्छा स्कोर है। आयुष बदोनी ने पिछले मैच में मारे तरतालीस, तो शायद वन डाउन की जगह सेव कर लेंगे अपने लिए। उसके बाद आते हैं मार्कस स्टोइनिस, जो बॉल से भी बैट से भी दोनों से घातक हो रखे हैं, बहत्तर रन एक विकेट, उससे पहले जीरो रन दो विकेट, या इक्कीस रन दो विकेट, या पंद्रह रन, या पैंसठ रन। और हेड टू हेड में रिकॉर्ड देखो, तीन मैच में अट्ठानवे रन, चार मैच में सैंतीस रन दो विकेट। फिर आते हैं दीपक हुड्डा, तीन मैच में सिक्सटी सेवन, इनका तो टूर्नामेंट बहुत ही खराब चल रहा है। निकोलस पूरन की अगर मैं बात करूं तो चार मैच में अड़तालीस रन है, इस वेन्यू पे बहुत कम चलते हैं, हेड टू हेड में 62 है और लास्ट पांच टी ट्वेंटी में भी इनके अच्छे स्कोर है, रिसेंटली भी पैंतालीस रन मार के आए हैं। लखनऊ ने इतना बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया था, पंजाब वाले परेशान हो गए थे। क्रुनल पांड्या तीन मैच में बयालीस रन दो विकेट, कमाल की बात है, क्रुनल पांड्या को बॉलिंग ही नहीं दी जा रही है ज्यादा। केएल राहुल बहुत खराब कैप्टनसी कर रहे हैं, बस वो तो ये समझ लो टीम एक साथ क्लिक कर रही है, जिस वजह से ये लोग जीते जा रहे हैं।
नवीन उल हक की बात करूं, पिछले मैच में तीन विकेट, उससे पहले एक। मार्कवुड अगर आते भी है तो अब एलएसजी के लिए थोड़ा मुश्किल हो गया इन्हें रिप्लेस करना, क्योंकि ये बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं डेथ में भी। अमित मिश्रा पिछले मैच में मार खाई, हेड टू हेड में एक विकेट एकमात्र जो विराट कोहली का लिया गया था। रवि बिश्नोई तीन मैच में एक विकेट ले चुके हैं और इनके वेन्यू पे चार मैच में पांच विकेट है। फिर बारी आती है आवेश खान की, जिन्होंने तीन मैच में अभी तक एक ही विकेट लिया है आरसीबी के खिलाफ और वेन्यू पे तीन मैच में दो विकेट है। एक बार ही इन्हें विकेट मिले थे, उसके बाद इन्हें मिले नहीं थे। खबर आ चुकी है कि जॉश हेजलवुड अब फिट एंड फाइन है, जो ये मैच खेल सकते हैं, आज का मैच ये खेल सकते हैं। फैफ विराट ओपनर रहने वाले हैं, महिपाल लोमरोड, ग्लेन मैक्सवेल, दिनेश कार्तिक, शहबाज, मोहम्मद सिराज, विजय कुमार वैशाख, हर्षल पटेल, वानिंदु हसरंगा और जॉश हेजलवुड। ये रहने वाला है कंप्लीट लाइनअप आरसीबी का। पावर प्ले में आपको नजर आ जाएंगे हेजलवुड, मोहम्मद सिराज और वैशक। ये लोग डेथ में भी नजर आएंगे हर्षल पटेल के साथ। मिडल ओवर में आपको दिखेंगे वानिंदु हसरंगा, सामने वाली टीम में लेफ्टीज हैं तो मैक्सवेल को ओवर देना चाहिए। लास्ट टाइम आरसीबी से यही गलती हो गई थी कि सामने वाली टीम में केकेआर जैसी टीम में इतने सारे लेफ्ट हैंडर होने के बावजूद भी भाई साहब ने बॉलिंग ही नहीं करवाई, विराट कोहली ने बॉलिंग ही नहीं करवाई मैक्सवेल से, और देखो फिर कितना बड़ा स्कोर हो गया था सामने। तो शायद मुझे लगता है अगर आज के मैच में ये गलती नहीं दोहराएंगे, फिर चाहे हम देखें भाई देखो ऊपर से नीचे काइल मेयर्स है, क्रुनल पांड्या है, अच्छे खासे लेफ्टीज तो हैं टीम में, निकोलस पूरन है, तो एक दो ओवर तो बन ही जाता है मैक्सवेल का। ग्राउंड भी थोड़ा डायमेंशंस में बड़ा है। इनके स्टैट्स चेक करते हैं। स्टैट्स में अगर आप देखोगे तो फैफ डुप्लेसिस के तीन मैच में 175 रन, 79 0 96, ये है रिकॉर्ड फैफ डुप्लेसिस के। विराट कोहली की बात करूं तो तीन मैच में छियासी रन, इकसठ, पच्चीस और एक बार जीरो जीरो दोनों ने मार रखी है, लड़के एकदम तेज है हमारे। लास्ट पांच टी ट्वेंटी में तीन फिफ्टी और दो दस से नीचे स्कोर, जिसमें एक बार zero golden duck Trent Boult के सामने। महिपाल लोमरोर ये चल रहे थे पिछले मैच में, फिर चले गए। ग्लेनदीप सिंह मैक्सवेल तीन मैच में 91 रन और एक विकेट। लखनऊ के खिलाफ ये स्कोर कर लेते हैं, उसका रीजन क्या आ जाता है, लखनऊ के पास एक ऐसा बॉलिंग अटैक नहीं है जो इनको बहुत ज्यादा परेशान करे। रवि बिश्नोई, क्रुनल पांड्या से खतरा है, बाकी ज्यादा बॉलर से अभी इन्हें खतरा है नहीं। मार्कवुड तो शायद ये मैच नहीं खेलेंगे तो मैं मान के चल रहा हूं ज्यादा खतरा नहीं है। दिनेश कार्तिक जो बस खेल रहे हैं, खेल रहे हैं और खेल रहे हैं, मैच फीस देने जैसे होता ना भाई मैंने पांच सौ रुपए दिए इस मैच के, मैं खेलूंगा। दिनेश कार्तिक वो प्लेयर है। शहबाज अहमद तीन मैच में छब्बीस रन, ये भी पता नहीं क्यों खेल रहे हैं, बस खेल रहे हैं। वानिंदु हसरंगा ये थोड़ा बहुत अच्छा कर रहे हैं, दो मैच में अभी तक एक विकेट ले चुके हैं। लास्ट पांच टी ट्वेंटी में इनके अभी पिछले मैच में रिसेंटली एक ओवर में दो विकेट ले आए थे, जो काफी अच्छा हुआ था। जॉश हेजलवुड वापसी कर रहे हैं और इन्होंने लखनऊ के खिलाफ दो मैच में ही सात विकेट ले रखे हैं, तो हेजलवुड आज की प्लेयर है, इस चीज का सारे लोग ध्यान रखना। हर्षल पटेल तीन मैच में पांच विकेट, हर्षल पटेल और जॉश हेजलवुड अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी ना आरसीबी, मैं आंख बंद करके अपनी टीम में रख लूंगा। विजय कुमार वैशाख, इनका टूर्नामेंट अच्छा जा रहा है, अगर आईपीएल में देखो डेब्यू चल रहा था, पांच मैच में अभी तक छह विकेट ले चुके हैं, बढ़िया कर रहे हैं। मोहम्मद सिराज का तो अभी तक सबसे बेस्ट टूर्नामेंट चल रहा है, तीन मैच में पांच विकेट है लखनऊ के खिलाफ, लास्ट पांच टी में लगातार विकेट ले रहे हैं और अभी तक पर्पल कैप की रेस में भी है। इकाना स्टेडियम में क्या होता है, लखनऊ में जब मैच होता है तो क्या होता है, यहाँ पे आपको एक बढ़िया बैटिंग विकेट मिलेगा जो बैटिंग पैराडाइज भी जाना जाता है, और यहाँ पे रेड सॉइल भी है, ब्लैक सॉइल पिचेस भी है। तो ये देखना पड़ेगा कि कौन से पिच पे मैच हो रहा है। ये टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना, ये मैं आपको बता दूंगा कौन से पिच पे मैच खेला जाने वाला है। और बीच में आके स्पिनर्स का रोल अच्छा हो जाता है, कुछ मैचेस उठाते हैं। गुजरात लखनऊ तेरह विकेट गिरे, छह स्पिनर्स को मिले। अब यहां पे आता है रेड सॉइल ब्लैक सॉइल का डिफरेंस। ये दोनों मैच जो आप तीनों मैच देख रहे हो लगभग सेम पिच बिहेवियर पे है। ये भी बड़ा स्कोर नहीं है, 159 पे 8, 161 पे 8, 16 विकेट्स गिरे, 10 पेसर्स को मिले, 6 स्पिनर को, यहाँ पे 8 स्पिनर्स को। तो स्पिनर्स का बोलबाला यहाँ रहता है और एक लो स्कोरिंग मैच भी आपको देखने को मिल सकता है। इस चीज का सारे ध्यान रखें। चलो अब करते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस रिपोर्ट कार्ड। ये वो रिपोर्ट कार्ड है जो आपको ग्रैंड लीग में बहुत काम आता है। केएल राहुल की टीम से शुरू करते हैं। लखनऊ ने आठ में से पांच जीत लिया, एमवीपी इनके मार्कस स्टोइनिस है। फिर आते हैं टॉप थ्री बैटर्स में Stoinis, Mayers, Nicholas Pooran. Top three bowlers में आते हैं क्रुणाल पांड्या, रवि बिश्नोई, आवेश खान। बेस्ट नॉक आई थी केएल राहुल के बल्ले से 79 की। बेस्ट स्पेल आया था अमित मिश्रा का जो अभी रिसेंटली एक विकेट लेके गए। आरसीबी को हराया एक विकेट से, वो लखनऊ के लिए सबसे बेस्ट मैच था। 213 चेस कर दिए थे तो मजेदार तो था ही भाई। अब करते हैं आरसीबी की। इस साल कप नाम दे बोलते बोलते सारे साल गुजरते जा रहे हैं और आरसीबी फैन भी बस खुश हैं कि कुछ तो हो ही रहा है। आठ में से चार जीते एमवीपी इनके विराट कोहली है। फिर आते हैं top three batters Virat, Faf, Maxwell, बिल्कुल इसमें कोई दोहराई नहीं है। टॉप थ्री बॉलर्स आते हैं हर्षल पटेल, सिराज, वानिंदु हसरंगा और बेस्ट नॉक थी फैफ डुप्लेसिस की 96 की, बेस्ट स्पेल था जॉश हेजलवुड का जब इन्होंने चार विकेट लिए थे। इनका बेस्ट मैच था चौदह रन से जीते थे, जब भी आमने सामने आते हैं दो सौ तो दो बार बन चुके हैं। तो अब आ जाते हैं कुछ बढ़िया players, Marcus Stoinis, Kyle Mayers, Virat Kohli, Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Ravi Bishnoi, Avesh Khan, Krunal Pandya, Mohammed Siraj, Wanindu Hasaranga. ये है कंप्लीट टीम जो एक बढ़िया टीम है <clears throat> अगर आप ड्रीम टीम बनाना चाहते हैं तो। तीन मैचेस में एक जीती है एलएसजी, दो जीती है आरसीबी। क्या हुआ था पिछले मैच में मैं बताता हूं। 212 ठोके बैंगलोर वालों ने। विराट कोहली इकसठ, Faf du Plessis 79, Maxwell 59, Kartik का एक रन। विकेट लेने वाले बॉलर थे अमित मिश्रा को मिला था विराट कोहली का विकेट और वुड को मिला था मैक्सवेल का विकेट, बाकी फिर विकेट गिरे नहीं। ये चेस करने आए, चेस करने में लगा कि अब ये मैच जीत जाएंगे। मय्यर जीरो पे आउट हुए, केएल राहुल अट्ठारह रन पे आउट हुए, नौ रन पे हुड्डा और क्रुणाल पांड्या जीरो, चार विकेट गिर गए। अब आते मार्कस स्टोइनिस बैटिंग करने, पहले मारते तीस बॉल में पैंसठ रन, फिर आते निकोलस पूरन पता नहीं कौन सी रोटी खा के उन्नीस बॉल बासठ रन, आयुष बदोनी आते चौबीस बॉल तीस रन, उनकट सात बॉल में नौ रन। योगदान देखो कितना इंपॉर्टेंट है। और ये आवेश खान की आपको जीरो दिख रही है ना, लेकिन ये जीरो नहीं थी। ये आवेश खान भाई साहब भागे थे जब दिनेश कार्तिक से एक फंबल लगा था, हर्षल पटेल से एक मैन कैट छूटा था, वो रन आउट कर सकते थे, वो मिस हो गया पैर स्लिप होने की वजह से। बहुत बढ़िया मैच था, बहुत मजेदार। लाइव देख रहे हो अगर आईपीएल तो मजा आ रहा होगा सबको, और हमारी टीम से खेल रहे हो तो वॉलेट भी बढ़ रहा है, एंजॉयमेंट भी बढ़ रहा है, और जब दोनों मिल जाते हैं तो एंटरटेनमेंट भी बढ़ जाता है। विकेट लेने वाले बॉलर्स कौन थे यहाँ से? यहाँ से विकेट मिले मोहम्मद सिराज को तीन, पार्नेल को तीन, दो लेके गए हर्षल पटेल और एक मिला कर्ण शर्मा को। ये हुआ था इस मैच में और मैंने बहुत कमाया था क्योंकि उस मैच में मेरे पास पता है कौन थे? सिराज, पार्नेल, हर्षल पटेल, ये तीनों बॉलर मेरे पास थे उस दिन। बहुत मोटी कमाई हुई थी उस दिन। चलो अब करते हैं आज के की प्लेयर्स की बात। आवेश खान अगर सेकंड इनिंग में भी बॉलिंग करते हैं तो आज विकेट लेने के चांसेस इनके हैं, तो हम ग्रैंड लीग में अपना पार्ट रख सकते हैं, आवेश खान को विकेट ले सकते हैं। रवि बिश्नोई मिडिल ऑर्डर बहुत ज्यादा वीक है, अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी लखनऊ की टीम तो हम रवि बिश्नोई को अपनी टीम में जरूर रखेंगे, ये एक या दो विकेट आपको लेके दे ही देते हैं। विराट कोहली पिछले मैच का थोड़ा शायद गुस्सा होगा, जैसे एलएसजी के टीम के रिएक्शन थे, तो हो सकता है अब विराट कोहली थोड़ा बदला ले ले, रिवेंज मोड ऑन हो जाए इनका। ग्लेन मैक्सवेल सामने वाली टीम में अच्छे खासे लेफ्टी है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि इन्हें बॉलिंग मिलनी चाहिए, बॉलिंग मिलेगी तो विकेट भी मिलेंगे और थोड़ा स्पिन के लिए हेल्पफुल है तो देनी चाहिए यार मैक्सी को बॉलिंग। फिर आते के एल राहुल, यार क्या बोलूं, मूड खराब हो जाता है यार जब देखते हैं ना वर्ल्ड कप के सारे मैच हारते हैं हम, ओपनर हमारे चेंज नहीं होते, शिखर धवन को खिलाया नहीं जाता है, राहुल को रख लिया जाता है टीम में। मैं परेशान हो चुका हूं और मेरे ख्याल से आधा इंडिया नहीं नाइन्टी परसेंट इंडिया भी परेशान हो चुका है के एल राहुल से। लेकिन फिर भी आईपीएल की जब बात होती है ना तो आईपीएल में मान के चलो कि भाई खेल ही लेते हैं भाई साहब, तो आईपीएल में तो स्कोर कर ही देते हैं। इंडिया के लिए तो मैंने कभी नहीं देखा, कभी नहीं देखा। हांगकांग को मारा था, नीदरलैंड्स को मारा था, बांग्लादेश के आगे खिला लो और मतलब छोटी टीम के आगे खिला लो, पेल देंगे। पाकिस्तान ले आओ घुटने टिक जाएंगे, ऑस्ट्रेलिया ले आओ घुटने टिक जाएंगे, अब न्यूजीलैंड ले आओ घुटने टिक जाएंगे, बड़ी बड़ी टीम बड़े बड़े मैचेस लाओ घुटने टिक जाएंगे। वहां हमारे जट जी को खिलाया नहीं जाता, मूड खराब हो गया यार। वर्ल्ड कप आ रहा है, वनडे में तो अच्छा खेल लेते हैं लेकिन यार टी ट्वेंटी में देखना चाहिए। बीसीसीआई सुन लो मेरी पुकार। ग्लेन मैक्सवेल को आज अपना कैप्टन जरूर ट्राई करना, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जब लेफ्टी कॉम्बिनेशन आ जाएगा, मैयर्स आ जाएंगे, क्रुणाल पांड्या आ जाएंगे और निकोलस पूरन आ जाएंगे बैटिंग पे, तो उस टाइम मैक्सी को बॉलिंग देनी चाहिए। केएल राहुल की अगर मैं बात करूं तो केएल राहुल आज के मैच में चल सकते हैं।
चल ही सकते हैं यार। विराट कोहली की जब मैं बात करता हूं, ये है बंदा, ये मुझे क्यों पसंद है पता है क्या रीजन है? बहुत लोग ना हेट भी करते हैं विराट कोहली से, मैं जानता हूं, लेकिन उस हेट का रीजन क्या है? एग्रेशन। चलो एग्रेशन मान के चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया में था मैं जब ये मैच हो रहा था वर्ल्ड कप का, वहीं बैठा हुआ था मेलबर्न में। बत्तीस पे चार थी इंडिया, सबके सर झके हुए थे, सारे पाकिस्तानी वहां पे हल्ला काट रहे थे, रोक का काट रखा था उन लोगों ने कि पाकिस्तान जीतेगा, पाकिस्तान जिंदाबाद, ये सब हो रहा था वहां पे। और वहां पे नब्बे हजार से ज्यादा लोग थे, जिसमें से सेवेंटी परसेंट इंडियन ऑडियंस थी। सेवेंटी परसेंट इंडियन ऑडियंस को थर्टी परसेंट पाकिस्तानी डोमिनेट कर रहे थे उस मैच में। उस मैच में डोमिनेंस लेवल पता है कब समझ आया कि ये बंदा हमारे देश का किंग है, हमारे क्रिकेट का किंग है? सर उठा दिए थे सबके। और इतना शोर हुआ था स्टेडियम में आखिरी बॉल तक जाके कि पाकिस्तानी वहां से ग्राउंड छोड़ के अपना भागने लगे थे। ये हुआ था। तो उस एग्रेशन की कीमत, उस पारी की कीमत, और मैं अपने आप को एक बहुत लकी इंसान समझता हूं जो बैठ के मैंने वो मैच लाइव देखा था वहां पे, वहीं बैठा हुआ था मैं जब मैच देख रहा था, और वो एनवायरनमेंट मैं समझ सकता हूँ। सोचो जब हम लोग टीवी पे देखते हैं, यहाँ लाइव मैच देखते हैं, या हम कहीं स्क्रीनिंग हो रही है वहां देखते हैं, तो हम पे कितना प्रेशर होता है। इसने जिताया था, तो इसलिए मुझे पसंद है ये। बाकी सब फ्रॉड है भाई। ये है हार्दिक पांड्या, वो है जेन्युइन प्लेयर, इन लोगों की रिस्पेक्ट है बहुत दिल से। चलो आगे चलते हैं। फिर आते हैं क्रुनल पांड्या, वीसी ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग बैटिंग आज दोनों आने वाली है भाई साहब की 101%। और आप देख लेना क्रुनल पांड्या आपको ठीक ठाक पॉइंट्स दे जाएंगे, जो ड्रीम टीम का पार्ट हो जाएंगे। तो ग्रैंड लीग में ज्यादा से ज्यादा रखना। नवीन उल हक ये अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं, पहले बॉलिंग कर रही हो लखनऊ तो अपनी टीम में उठा के डाल देना। Faf du Plessis first batting RCB की तरफ से अगर करेंगे तो अच्छा स्कोर करके जाएंगे, तो फैफ डुप्लेसिस भी एक गदर प्लेयर हैं आज के मैच के लिए। हो गए हमारे सीवीसी, और अब चलते हैं इन दोनों की प्लेइंग इलेवन। हमें पता है हमें Exchange22 पे भी करने हैं अभी बाय सेल मल्टी बैगर्स, पैसा भी तो कमाना है, हम नहीं कमाएंगे तो कैसे चलेगा काम। और उसके बाद आ जाते हैं पचास हजार रुपए का फ्री गिव अवे उन लोगों के लिए जो कमेंट करते हैं भाई मुझे पैसे दे दो, ये लो। हर वीडियो में आपको आके एक पचास हजार रुपए का गिव अवे देता हूं आपके सामने। डाउनलोड कर लेना MyMaster11, लो इन्वेस्टर के लिए वरदान है गिव अवेज। गिव अवेज ज्यादा से ज्यादा डाउनलोड करो, खेला करो डाउनलोड करके, चाहे वो किसी भी ऐप पे हो, फलाना इलेवन पे हो, चाहे फलाना सर्कल पे हो, आपको हमेशा खेलना चाहिए गिव अवे। चाहे मैं दे रहा हूं चाहे कोई और आपको फैंटेसी इन्फ्लुएंसर दे रहा हो, जरूर खेलो, ठीक है। और डाउनलोड कर लेना क्योंकि ये India fastest growing fantasy sport platform बन गया है अब इंडिया का पूरे, क्योंकि इंडिया में सबसे कम कमीशन ले रहा हो, जब कम कमीशन ले रहा हो और इतने ज़्यादा बेनिफिट्स आपको दे रहा हो तो आपको पता है कि आपको किधर जाने का है। समझ गए? अब आप मेरी बात तो डाउनलोड कर लेना। जिसने अभी तक नहीं करा सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करो। चलो अब देखते हैं मेरे Exchange22 की प्रेडिक्शंस और साथ ही साथ MyMaster11 की मेरी स्मॉल लीग की टीम। Exchange22 एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसपे मैंने पूरा ट्यूटोरियल वीडियो बना रखा है सिर्फ आप लोगों के लिए। चैनल पे जाए वो वीडियो देखोगे समझ आएगा बाय सेल से कैसे प्रॉफिट होता है, मल्टी बैगर से कैसे प्रॉफिट होता है। और टेलीग्राम चैनल पे अगर आप हो तो आपको पता है कि अभी तक हमारा बहुत नब्बे परसेंट विन रेट चल रहा है Exchange22 पे।
तो आज के बाय और सेल प्लेयर्स मैं आपको कुछ बताने वाला हूं। जैसे आज आप बाय कर सकते हैं क्रुनल पांड्या को बाय कर सकते हैं, मैक्सवेल को बाय कर सकते हैं। सेल करने की बारी आती है तो मैं केएल राहुल को सेल करना चाहूंगा, और साथ ही साथ अगर आवेश खान पहले या सेकंड जब बॉलिंग कर रहे हैं एक आधा विकेट वो ले जाएंगे, आवेश खान को हम बाय कर सकते हैं। क्रुनल पांड्या हो गया, मैक्सवेल हो गया, विराट कोहली एक बाय के लिए अच्छे ऑप्शन है। सेल की अगर मैं फिर से बात करूं, हाँ अगर हेजलवुड ये मैच खेल रहे हैं तो जरूर बाय करना, जो खेल ही रहे हैं मुझे लगता है, तो हेजलवुड को मैं बाय करूंगा ही करूंगा। तो ये सारे हैं बाय सेल पिक्स। और अगर मैं बात करूं मल्टी बैगर में, मल्टी बैगर में मैं जाऊंगा आज, मल्टी बैगर में Virat Kohli, KL Rahul, Josh Hazlewood, Krunal Pandya, ये चार में से कोई टॉप पे आ सकता है। समझ गए? तो डाउनलोड कैसे कर सकते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। डाउनलोड आप कर सकते हैं दिए गए लिंक से जो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। साथ ही साथ मैंने कमेंट भी पिन किया हुआ है, जैसे ही आप देखेंगे वो कमेंट में लिंक है Exchange22 का, वहां से टैप करोगे, डाउनलोड करोगे, खेलना शुरू करोगे, कमाना शुरू करोगे। अब बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम। हमेशा लाइव टीम बनाता हूं, आपके सामने बनाता हूं, आपके साथ बनाता हूं, क्योंकि आपको भी कंफ्यूजन क्लियर हो जाती है और टीम अच्छी बन जाती है। तो आज हमें पता है कि उन्नीस रुपये में बुलेट भी मिल रही है MyMaster11 पे। और देखो भाई दो लाख रुपए करने का अपने मौका, दो लाख है ना, एक दो तीन, हाँ दो लाख रुपए भी मिल रहे हैं फर्स्ट प्राइज को, चौदह रुपए में आईफोन, इससे ज़्यादा और कहाँ मिलेगा। अब करते हैं कीपर्स की बात। ना चाहते हुए भी मैं ले रहा हूं निकोलस पूरन को। बैटिंग में अगर हम जाए Virat Kohli, Faf du Plessis, KL Rahul sorted. Allrounder में अगर हम जाए Glenn Maxwell, Wanindu Hasaranga, Marcus Stoinis. अब बात आती है क्रुनल पांड्या या काइल मेयर्स, इसे बाद में देखते हैं, लेकिन अभी आते हैं बॉलर्स हमें जो उठाने, मोहम्मद सिराज, हर्षल पटेल, रवि बिश्नोई, और अगर खेल रहे हैं जॉश हेजलवुड तो हेजलवुड। तो अब हमें ना तो यहाँ पे पड़ी जरूरत क्रुनल पांड्या की, ना काइल मेयर्स की। एक चेंज कर सकते हो, हर्षल पटेल का बहुत खराब चल रहा है टूर्नामेंट, तो थोड़ा हम सेफ हो जाते हैं यहाँ पे। क्या करेंगे हम, हर्षल पटेल को निकाल के, और हर्षल पटेल आज विकेट ले सकते हैं, कभी ज़्यादा निकाल दो आप इन्हें, चले जाएंगे क्रुनल पांड्या के लिए। ये हो जाएगी मेरी आज की टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़ा आसान है आज बनाना, मैक्सवेल को मैं अपना कैप्टन बना लूंगा। वाइस कैप्टन पे थोड़ा राड़ा अटकेगा, क्योंकि वाइस कैप्टन में आप चाहोगे विराट कोहली को बनाना, पिच अगर ख़राब हुई तो 30-35 रन भी आपको फ़ायदा नहीं देंगे। तो मार्कस स्टोइनिस बॉलिंग भी कर रहे हैं, बैटिंग भी कर रहे हैं, एक अच्छे ऑप्शन है। या फिर आप बना सकते हैं वही विराट कोहली या केएल राहुल में से किसी एक को। मैं कहूँगा विराट कोहली के लिए जाए, क्योंकि बहुत लोगों के कैप्टन होंगे विराट कोहली। समझ गए अब आप मेरी बात। तो चलो, जिसने नहीं करा सब्सक्राइब वो करे सब्सक्राइब। ये पूरी टीम है, अगर मैं इसमें कोई चेंज करूंगा तो टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा, ज्वाइन जरूर कर लेना। और उसके अलावा लाइक और कमेंट करना ना भूलें।